जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, शिव चौदस की पावन रात यानी शिवरात्रि, जिसे महाशिवरात्रि के नाम से भी जाना जाता है, हिंदू धर्म में फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी विशेष महत्व रखती है। शिवरात्रि का अर्थ है शिव की रात। इस तिथि को शिव जी से इसलिए जोड़ा जाता है क्योंकि धार्मिक कथाओं के अनुसार इसी दिन भगवान शिव व माता पार्वती विवाह के बंधन में बंधे थे, जिस कारण इस दिन का अधिक महत्व माना जाता है। शास्त्रों में इस दिन शिव जी के साथ साथ देवी पार्वती की आराधना की भी अधिक विशेषता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक महाशिवरात्रि का व्रत महिलाओं के लिए खास महत्व रखता है, खास तौर से कुंवारी कन्याओं के लिए कि अगर इस दिन वे विधि पूर्वक व्रत रखती हैं तो उनकी शीघ्र शादी हो जाती है। तो वहीं विवाहित महिलाएं अपने सुखद वैवाहिक जीवन के लिए भी इस व्रत को करती हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग के अभिषेक का विशेष महत्व होता है। महाशिवरात्रि पर कुछ विशेष द्रव्यों से अभिषेक करने से आप अलग-अलग फलों की प्राप्ति होती है, इसलिए अपनी मनोकामना के अनुसार शिव जी का अभिषेक करें। यह अभिषेक आप जल और दूध के अलावा और अन्य कई तरल पदार्थ, अनाज या फूलों से किया जाता है। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि आप किस मनोकामना के लिए किस चीज़ से शिव जी का अभिषेक करें। आप ऐसा शिव जी पर क्या चढ़ाएं जिससे आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी हो सके। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel worldbestmagic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, शिवलिंग का जल की धारा से अभिषेक करने से सुख शांति मिलती है और ऐसा जल जिसमें कुछ घास की पत्तियां छोड़ी गई हों, इससे अभिषेक करने से पापों का नाश होता है और व्याधि दूर होती है। इसके अलावा शिवलिंग का कच्चे दूध से अभिषेक करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है और लक्ष्मी की प्राप्ति भी होती है। और घी से अभिषेक करने से वंश का विस्तार और संतान सुख और आयु भी बढ़ती है। और सरसों के तेल से अभिषेक करने से शत्रुओं का नाश होता है। दोस्तों, लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए गन्ने के रस से अभिषेक करें। धन धान्य की प्राप्ति के लिए शहद से अभिषेक करना चाहिए।
पशु प्राप्ति के लिए दही से अभिषेक करें। इसके अलावा गंगा जल या किसी तीर्थ के जल से अभिषेक करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर आप तेज बुद्धि की प्राप्ति करना चाहते हैं तो मीठे दूध से अभिषेक करें और संतान की कामना के लिए मीठे जल से अभिषेक करें। दोस्तों, इत्र से अभिषेक करने से काम सुख और भोग में वृद्धि होती है। इसके अलावा भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है और तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है। जौ चढ़ाने से समस्त सुखों में वृद्धि होती है। दोस्तों, चमेली के फूल से पूजन करने से वाहन की प्राप्ति होती है। वहीं समी पत्रों से शिव जी का पूजन करने से संपन्नता आती है और बेला का फूल से पूजन करने से सुंदर व सुशील पत्नी मिलती है। जूही के फूल अर्पित करने से अन्न के भंडार भरे रहते हैं। वहीं कनेर के फूलों से पूजन करने से नए वस्त्र और आभूषणों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, धतूरे के फूल से शिव जी का पूजन करने से सुयोग पुत्र की प्राप्ति होती है। इसके अलावा दुर्वा अर्पित करने से आयु में वृद्धि होती है। साथ ही साथ लाल या सफ़ेद आंकड़े के फूल शिव जी पर चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आप अपनी मनोकामना के अनुसार शिव जी का अभिषेक करके अपनी इच्छित फल की प्राप्ति कर सकते हैं। साधारणतया संध्या से पहले अभिषेक होते हैं, किंतु महाशिवरात्रि पर रात्रि में भी अभिषेक किया जा सकता है। इसलिए आप इस खास अवसर का लाभ उठाएं और शिव जी से मुंह मांगी मुरादें पाएं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में ओम नमः शिवाय या जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।